किसान भाई welcome to Irfanul nursery. आज मैं आपको दिखा रहा हूँ फिर से मिस इंडिया का जो एप्पल बेर है वो काफ़ी हद तक एप्पल की तरह शेप आना हो चालू हो चुका है इसके अंदर। और इसका जो खासियत है कि एक तरफ इसका रेड है, एक तरफ ग्रीन है, तो ये पूरा जब रेड हो जाएगा तब ये आप खा सकते हो। और मिस इंडिया में और बाकी वैरायटी में फ़र्क सिर्फ इतना ही है कि ये कच्चे में भी आप खा सकते हो, कच्चे में भी ये मीठा है। और ball sundari जो वो पकने के बाद मीठा होता है, कश्मीरी एप्पल बेर भी आ, सेम है। और मिस इंडिया कच्चा में भी मीठा है, इसको आप सेल कर सकते हो और पकने के बाद भी आप सेल कर सकते हो, ठीक है। तो किसान भाई कितना अट्रैक्टिव लुक इसका है और अभी इसका जो वेट है वो 80 से 90 ग्राम हो चुका है और एक एक फल एक सौ ग्राम 110 ग्राम तक होता है। तो इसको हार्वेस्टिंग के लिए अभी भी 15 से 20 दिन हमें वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही इसका मार्केट में अच्छा डिमांड और रेट प्राइस हमें मिलेगा। तो पूरा बाग मैं आपको घुमा के दिखाऊंगा। किसान भाई पूरा प्लांट मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो जो रेड कलर का चीज़ है, हाँ ठीक है, वो फ्रूट है। और आपको क्या करना है, आप अगर इसका फार्मिंग करने में इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर दिया गया है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं, डिटेल में जान सकते हैं इस वैरायटी के ऊपर। फिलहाल मैं आपको पूरा प्लांट दिखाता हूँ। किसान भाई अच्छी तरीके से देखिए, एप्पल इसके इसके साथ हार मान जाएगा और इसका टेस्ट मेरे हिसाब से एप्पल से भी ज़्यादा है। अगर मुझे आप एप्पल खाने को देते हो और आप इसको एप्पल बेर अगर आप मुझे दोगे तो मैं हमेशा एप्पल बेर ही खाऊंगा, क्योंकि ये मुझे बहुत पसंद है, मेरी फेवरेट फ्रूट में से एक है, ठीक है। और मुझे उम्मीद है कि आपको भी ये फ्रूट खाने में बहुत अच्छा लगेगा और इसको हर किसी को अच्छा लगना ही लगना है, क्योंकि इस ये वैरायटी इतना ज़्यादा टेस्ट इसका हाई है, इतना ज़्यादा मीठा है कि इसका कंपैरिजन आप गुड़ से कर सकते हो। गुड़ जितना मीठा है इस फल के अंदर। तो आपने शायद नहीं खाया होगा ये फल, बहुत कम ही लोग खाए हैं और इसीलिए इसका डिमांड मार्केट में ज़्यादा है, क्योंकि एक बार जिसने खाया है वो बार बार इसे खाना चाहेगा। पूरा पेड़ में रेड रेड छा चुका है। मुझे ऐसा लग रहा है कि हर एक प्लांट में हज़ारों एप्पल मतलब एप्पल झूला हुआ है, क्योंकि दिखने में बिल्कुल एप्पल की तरह है, ठीक है। और किसान भाई इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। और हम इसमें से, ये हमारा मदर प्लांट है और इसमें से ब्रांचेस कटिंग कर करके कर करके हमने लाखों प्लांट तैयार कर चुके हैं आज के टाइम पे। और बहुत ऑर्डर्स आ रहे हैं हमारे पास और मुझे ऐसा लगता है कि आपको भी इसका फार्मिंग ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इस वैरायटी में इतना ताकत है कि ये एक किसान की ज़िंदगी को हिला के रख सकता है। और इस साल एक एक किलो फल लगभग साठ से सत्तर रुपये किलो जा रहा है, ठीक है। तो इतना कीमती फल है।
क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा है। तो आप आप लोगों ने जाना होगा कि जिस फल कम रहता है और टेस्ट अच्छा होता है, उस फल का रेट हमेशा हाई रहता है, ज़्यादा रहता है। और ये आपके लिए भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती है कि अगर आपके पास ज़मीन है और आपको रिस्क लेने की अगर हिम्मत आप पे है, आपके अंदर है, तो आपको इसका फ़ार्मिंग ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये किसी भी बंजर ज़मीन में भी आसानी से उग जाता है और किसी भी क्लाइमेट में आसानी से फिट फिट भी हो जाता है और ज़्यादा ट्रीटमेंट की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। सो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल और नॉलेजेबल रही होगी और ऐसी ही वीडियो हम लाते रहते हैं दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ और तब तक के लिए गुड बाय।